वे जैसिपिस में आज हम बनाने जाने वाले है लापसी, ये हमारे घरों में तेवारों के दिन बनाई जाती है ये एक इंट्रेंट डिस है और कुछी मीन्टों में बन जाता है तो इसके लिए लिया है हमने half cup broken wheat दलिया और good लिया है उसे 2 टेबल स्पून कम हम sweetness को कम या जादा अपने हिसाब से कर सकते हैं और मैंने दुसरे pan में तेड़ कप पाली लिया है उसे boil करने के लिए रख दिया है अब एक pan में हमने one foot cup गी लिया है उसके गरम होने के बाद हमने अपनी broken wheat दलिया डाल दिया है और उसे brown होने तक हम इसे लगातार चलाएंगे हम इसे medium flame पर ही चलाएंगे इसके brown होने के बाद हम gas one कर देंगे और इसमें add in करेंगे हमारा पानी पानी add करने के बाद अब medium flame पर हम इसे एक boil आने के लिए रख देंगे boil आने के बाद हम इसे slow flame पर ढख देंगे ताकि हमारी सूजी फूल जाए और सारा water evaporate होने के बाद हम इसमें add in करेंगे हमारा जैगरी पाउडर और जैगरी पेस जैगरी पाउडर अच्छे से mix हो जाएगा लेकिन अगर आप साबू जैगरी यूज करोगे तो उसको पहले slice करके थोड़ा सा पानी में गोल के गरम कर दीजेगा और फिर add in कर दीजेगा क्योंकि ऐसा नहीं करने पर आपका दल्य अच्छे से cook नहीं होगा आप देख सकते हो कि हमारे दल्य ने पूरा पानी पी लिया है अब हम आपार जैगरी इसमें डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से mix करेंगे mix करने के बाद हम गीच उटने का weight करेंगे इसे लगबग 5 मिनिट लगेंगे आप इसे चलाते जाए अब हम इसमें एड इन करेंगे हमारा चुटकी वर इलाइची पाउडर और इसके ओपर डालेंगे स्लाइस की हुए बदाम आप इस पर कुछ भी टॉपिंग डाल सकते हो मुझे बदाम पसंदे इसलिए मैंने बदाम डाली है तो लीजिए हमारी लापसी इंस्टेंट डेजर्ट रेड़ी है तो आप भी जाएं जरूर बनाएं enjoy